प्रश्णोत तरी इस दुनिया में कई लोग पवित्र आत्मा का अंतर निवास पाना चाहते हैं और हमें इंटरनेट के साथ भिन भिन माद्यम से प्रश्णों को भेजते हैं यहां हमने कुछ प्रश्णों का उत्तर देने की कोशिश के हैं जो सबसे ज्यादा पूछे गए प्रश्ण या महत्वपून प्रश्ण है प्रश्ण नमबर एक मैं येशु पर विश्वास करता हूँ और मुझे लगता है कि मैंने पापों की शंपूर्ण माफी पाई है मैं यहाँ भी विश्वास करता हूँ कि पवित्र आत्मा मेरे अंदर निवास करता है मैं जानना चाहता हूँ कि जो व्यक्ति बचाया गया है वहाँ परमेश्वर का मंदिर है हर बार जब मैं गुमरा हुआ और मैंने पाप किया तब पवित्र आत्मा ने मेरे पापों से मुझे मावी दिलाने के लिए मुझे पर दोस लगाकर अंगीकार करने में मेरी मदद की, और परमेश्वर के साथ मेरा रिष्टा पुनस्तापित किया। मैं यहाँ सिखा हूँ कि यदि मैं यहाँ ना करू तो परमेश्वर मुझे दंड देगा। क्या यहाँ सच है कि यदि हम हमारे पापों को अंगिकार न करे और पापों की माफी न पाए तो पवित्र आत्मा हमारे अंदर नहीं रहता। पवित्र आत्मा व्यक्ति के अंदर नहीं रहता है क्योंकि वह अपने पापों को स्विकार करता है और अपने लिये ख्षमा करता है। और ख्षमा की भीक मांगते हैं और यदि वे ऐसा नहीं करते तो वहां उनके अंदर नहीं रह सकता। यहां निश्चित रूप से गलत है। बाइबल कहती है कि वहां पिंति कुस्त के दिन प्रवितों के उपर आया था। लेकिन हमें यह याद रखना चाहिए कि उन्होंने अपनी प्रात्नाओं के माध्यम से पवित्र आत्मा का अंतर निवास प्राप्त किया था। बलकि इसलिए प्राप्त किया था कि उन्हें पानी और आत्मा के सू समाचार में विश्वास करने के द्वारा अपने पापों के लिए माफ कर दिया गया था। पवित्र आत्मा परमेश्वर की आत्मा है और वह धर्मी लोगों पराती है जिन्हें उनके पापों के लिए माफी प्राप्त करने के लिए पवित्र किया गया है पवित्र सब्द से बाईबल का मतलब पाप से अलग होना है अपने पापों को कबूल करना और जब भी आप अपरात करते हैं तो क्षमा की प्रातना करना परमेश्वर की द्रिष्टी में शंपूर्ण क्षमा नहीं है कैसे कोई कह सकता है कि वह बिना चुप के अपने सारे पापों को परमेश्वर के सामने कबूल कर सकता है केवल वे जो मानते हैं कि परमेश्वर की योजना के मुताबिक ये शु को युहनाद्वारा बप्तिस्मा दिया गया था और उनके उद्धार के लिए क्रूस पर अपना लहु भाया था, वही परमेश्वर से उपहार के रुप में पवित्र आत्मा के अंतर निवास के साथ अपने पापों की शम्पूर्ण माफी पा सकता है। परमेश्वर के सामने पवित्र आत्मा का अंतर निवास पाने के लिए यह विस्वास का अनिवारी घटक है। पापों को उठा लिया था, तब हम हमारे पापों से माफी पाते हैं। पवित्र आत्मा केवल उस व्यक्ति में निवास करता है, जो इस तरह के विस्वास को दरसाता है। वह ऐसे व्यक्ति में नहीं रह सकता, जिसके दिल में पाप है। यह सच है, यदि कोई व्यक्ति पवित्र आत्मा का अंतर निवास पाने के लिए सच्चे सुसमाचार में विस्वास करने के बजाए, हर बार जब वे पाप करे, तब अंगिकार की प्रात्ना करे, तो वह कभी भी पवित्र आत्मा नहीं पा सकता है। इससे केवल यही पता चलता है कि येशु पर विस्वास करने के बावजुद अभी भी उसके दिल में पाप है। पापों की माफी नहीं पाया है, तो अभी भी उसके रिदे में पाप है। यही कारण है कि आपको पवित्र आत्मा का अंतर निवास प्राप्त करने के लिए पानी और आत्मा के सूसमाचार का सही गनान होना चाहिए। यदि आप पानी और आत्मा के सूसमाचार के बारे में और अधिक विस्तार से जानना चाहते हैं, तो हम आपको सला देते हैं कि आप पॉल सी जॉंग के पहले खंड को पड़े, क्या वास्तों में आपका पानी और आत्मा से नया जन्म हुआ है? प्रश्न नंबर दो, यदि व्यक्ति पानी और आत्मा के सूसमाचार में विस्वास करें, तो क्या पवित्र आत्मा हमेशा के लिए नया जन्म पाए हुए व्यक्ति के अंदर रहेगा? या फिर पवित्र आत्मा उनके इर्द गिर्द घुमेगा और जब वे मदद मांगेंग तब उनके अंदर आएगा. उतर, पवित्र आत्मा सहायक है. दूसरे सब्द में, सत्य की आत्मा जिसे परमेश्वर ने उन सभी धर्मी लोगों के लिए दिया है, जो पानी और आत्मा के द्वारा नया जन्म पाए है. जब से येश्व मसी को युहन्ना बप्तिस्मा देने प्रतिगना किये हुए पवित्र आत्मा की छाप लगी. पवित्र आत्मा उन धर्मी लोगों पर आता है, जिन्होंने येश्व मसी पर विस्वास करके अपने पापों की माफी पाई है, और इस तरह उन्हें परमेश्वर की संतान के रूप में छाप लगाई गई है. युह पापों के लिए माफी पाई कि येश्व ने अपने वप्तिस्मा के द्वारा जगत के सारे पापों को उठा लिया. यही कारण है कि युहना वप्तिस्मा देने वाले ने कहा, युहना अध्याए एक बच्चन 29 में, दूसरे दिन उसने येश्व को अपनी ओर आते देखकर कहा, देखो यहां परमेश्वर का मेमना है जो जगत का पाप उठा ले जाता है. जगत के पाप वे सभी पाप है जो इस दुनिया के सारे लोग जगत के सुरू से लेकर अंततक करते हैं. उसने एक ही बार में जगत के सारे पापों को स्विकार कर लिया, कुरूस पर मर गया, पुनरुतित हुआ और इस तरह उसने हमें हमेशा के लिए धर्मी बना दिया. इबरानियो अध्याई 10 वचन 12 से 14 में लिखा है परंतु यह व्यक्तितों पापों के बदले एक ही बलिदान सरवदा के लिए चड़ा कर परमेश्वर के दाही ने जा बेठा और उसी समय से उस फिर कुरूस पर चड़ा, फिर पुनरुतित हुआ और फिर हमें हमेशा के लिए धर्मी बनाया. हमें एक ही बार में हमारे सारे पापों के लिए माफ कर दिया गया और येश्व के द्वारा हम परमेश्वर की संतान बन गए और यह सत्य सभी अनंत काल के लिए अपरिवरतन जो लोग विश्वास के माध्यम से धर्मी बन गए हैं, उनके दिल में पाप नहीं है। जो लिए धर्मी बना दिया, बरबाद हो जाएगा। और उसे हमारे पापों को स्विकार करने के बाद फिर से हमारे लिए मरना होगा। यहां पवित्र आत्मा की निंदा करने का पाप है। अध्याइ 6 वचन 16 में कहा, क्योंकि हम तो जीवते परमेश्वर के मंदिर है। जैसा परमेश्वर ने कहा है, मैं उनमें बसूँगा और उनमें चला फिरा करूँगा। और मैं उनका परमेश्वर हूँगा और वे मेरे लोग होंगे। पवित्र आत्मा हमेश्वर की संतान में निवास करता है, जिन्हें हमेश्वर के लिए पवित्र किया गया है। यहां निवास सब्द का अर्थ यहां नहीं है कि वह हमारे चारो और मंडराता है। जब भी हम प्रात्ना करते हैं और उसके लिए पुकारते हैं तो वह हमारे पास आता है। इसके बजाए इसका मतलब है वह हमेशा हमारे अंदर रहता है। वह हमेशा उन लोगों में रहता जिन्होंने पानी और आत्मा से नया जन्म पाया है। उन्हें सारी चीज़े सिखाता है और उन्हें परमेश्वर के वचन जानने में अगवाई करता है। इसके बजाए वह हमेशा परमेश्वर की संतानों में बसता है, जिन्होंने पानी और आत्मा के सूसमाचार के द्वारा नया जिन्मक आया है। जिनके अंदर सच्चा विश्वास है, वे विश्वास करते हैं कि पापों की माफी के माध्यम से वे पवित्र आत्मा के अंतर निवास को उपहार के तौर पर पा सकते हैं। कि मैं जब पैदा हुआ तब से पवित्र आत्मा मेरे अंदर है, हलाकि मैं बहुत ही परिशान हो, क्योंकि मेरे पास पवित्र आत्मा का अंतर निवास पाने के लिए बाइबल का ग्यान नहीं है। क्या पवित्र आत्मा केवल तब व्यप्ति के उपर आता है जब वह पानी और आत्मा से नया जिन्म पाए। उद्धर, हाँ, यह सच है, सारे लोगों को पवित्र आत्मा प्राप्त करने के लिए पानी और आत्मा के सूसमाचार में विश्वास करके अपने पापों से माफी पाने की आवशकता है। गलातियो अध्यायतीन वचन 27 कहता है और तुम्मे से जितनोंने मसी में बप्तिस्मा लिया है उन्होंने मसी को पहन लिया है। यहां मस्ती में बब्तिस्मा लेना हमारे पानी के बब्तिस्मा को नहीं दर्शाता है। लेकिन इसका मतलब यह है कि युहना के द्वारा येश्यू के बब्तिस्मा को समझ कर और विश्वास करके पापों की माफी पाना। हर कोई पाप मैं सरीर में जन्म लेता है। रोमियो अध्याई 5 वचन 12 कहता है इसलिए जैसा एक मनुष्य के द्वारा पाप जगत में आया और पाप के द्वारा मृत्यु आई और इस रिती से मृत्यु सब मनुष्य में फैल गई क्योंकि सब ने पाप किया इस दुनिया में सभी लोग पापी है जिन्हें आदम और पाप विरासत में मिले हैं इसलिए भजन सहीता अध्याई 51 वचन 5 में लिखा है देख मैं अधर्म के साथ उत्पन हुआ और पाप के साथ अपनी माता के गर्ब में पड़ा यह शाया एक चार में लिखा है हाई यह जाती पाप से कैसी भरी है यह समाज अधर्म से कैसा लग हुआ है इस वन्स के लोग कैसे कुकरमी है यह बाल बच्चे कैसे बिगड़े हुए है लोगों के पाप का बीज उस दिन से सुरू होता है जिस दिन से वे पैदा होते हैं इस दुनिया में सभी लोग अपने माता-पिता से पापों को प्राप्त करते हैं और पापियों के र पवित्र आत्मा प्राप्त होगा यहां केवल एक अंद विश्वास है जिसके पास इस प्रकार का विश्वास है वह अपने विचारों के माध्यम से पवित्र आत्मा को प्राप्त करने की कोशिश करता है और पवित्र आत्मा का अंतर निवास इस प्रकार के विश्वास के स पुत्र ने युहना द्वारा बप्तिसमा लेकर जगत के सारे पापों को उठा लिया, फिर कुरूस पर उसका न्याय किया गया और इस तरह उसने सारे विश्वासियों को धर्मी बनाया। पापों की एक शमा प्राफ्ट करता है और पवित्र हो जाता है। इसलिए सभी को इसे ध्यान में रखना चाहिए और विश्वास करना चाहिए कि पवित्र आत्मा उन पर केवल तब आता है जब वहाँ पानी और आत्मा से नया जन्म पाए। प्रमेश्वर की इच्छा के अनुसार पवित्र आत्मा का अंतर निवास विश्वास के द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। उसकी इच्छा यह थी कि युहन्ना के द्वारा येशु के बप्तिस्मा और उसके क्रूस पर मरने के द्वारा मनुष्य जाती को जगत के सारे पापों से बचाने के लिएवा येशु को इस जगत में भेजे, जिसे पवित्र आत्मा विश्वासयों के दिल में बसने की अनु इसलिए यह विश्वास करना कि किसे ने पवित्र आत्मा को सिर्फ इसलिए प्राप्त किया है क्योंकि वह नया जन्म पाया हुआ, माता-पिता से पैदा हुआ है, यह एक अंध विश्वास है. यह वैसा ही है जैसा कि परमेश्वर की इच्छा के अनुसार पवित्र आत्मा को प्राप्त करने की कोशिश करना यदि कोई पवित्र आत्मा को प्राप्त करना चाहता है तो पानी और आत्मा के सूसमाचार पर विश्वास करने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है प्रष्णा नंबर चाहर इसलिए कई पर्मेश्वर के जन आज भी चमतकार करते हैं उदारन के तौर पर दुष्ट आत्माओं को निकालना या चंगाई देना और लोगों को येश्व की वापस लाने के लिए अन्य दूसरे चमतकार करना मुझे लगता है कि यह कार्य पवित्र आत्मा के द्वारा होते हैं यदि यह सच नहीं है तो आरम की कलिशय के समय पवित्र आत्मा जो कार्य करता था उनमें और आज जो चमतकार होता है उनमें क्या अंतर है क्या परमेश्वर कल आज और हमेशा के लिए एक जैसा नहीं है उत्तर आरम की कलिश्या के समय में कार्य करते पवित्र आत्मा और अभी के समय में कार्य करने वाले पवित्र आत्मा में कोई अंतर नहीं है फर्क सिर्फ इतना है कि उस समय चमतकार करने वाले लोग पानी और आत्मा के सुसमाचार में विश्वास करते है या नहीं। इसका कारण यह है कि भलही परवेश्वर की आत्मा हमेसा एक समान ही है, लेकिन अंतर यह है कि क्या व्यक्ति के पास पवित्र आत्मा पाने के लिए सटिक गनान है। बहुत से लोग आजकल पवित्र आत्मा प्राप्त करने के लिए सटिक बाइबल गनान के बिना चमतकार करते हैं। बाइबल हमें प्रेरितों के काम अध्याई 2 बचन 38, पहला यहन्ना अध्याई 5 बचन 2-8 और पहला पत्रस अध्याई 3 बचन 21 में दिखाती है कि पवित्र आत्मा को प्राप करने का एक मात्र तरीका पानी और आत्मा के सुसमाचार में विश्वास करना है। उसी पानी का द्रस्टांद भी यानि की बप्तिस्मा अब तुम्हें उध्धार देता है। इसके अलावा बिमारी की चंगाई और दुष्ट आत्माओं को बहार निकालना सुरुवाती कलिश्या के समय में पवित्र आत्मा के सारे कार्य नहीं थे। वे इसका केवल एक छोटा सा हिस्सा था। इसलिए यहां सोचना बहुत खतरनाख है कि आज के मसीहियत में सभी चमतकार जैसे की चंगाई दुष्ट आत्माओं को निकालना और अन्य भाशना में बोलना निश्चित रुप से पवित्र आत्मा के कार्य है। हमें विश्वास करना चाहिए कि आज हम मसीहियत में जो भी अजीवो गरिब घटनाए देखते हैं वे पवित्र आत्मा की सामर्द के कारण नहीं है। इसके बजाए हमें परमेश्वर के सच्चे सेवकों को समझना चाहिए जिन्होंने पवित्र आत्मा का अंतर निवास पाया है और दुष्ट आत्माग्रसित सेवकों को भी पहचानना चाहिए। तुम उन्हें पहचान लोगे। जो मुझ में से हे प्रबु हे प्रबु कहता है उनमें से हर एक स्वर्ग के राज्यों में प्रविस्न करेगा। परंतु वही जो मेरे स्वर्गी पिता की इच्छा पर चलता है। उस दिन बहुत से लोग मुझ से कहेंगे हे प्रबु हे प करम करने वालो, मेरे पास से चले जाओ। हमें यह नहीं सोचना चाहिए कि कोई व्यक्ति केवल चमक कार करता है तो वह पवित्र आत्मा के कार्य के माध्यम से कर रहा है। इसके बजाए, हमें बारीकी से उसकी जांच करनी चाहिए, कि क्या वह अपने पापों से माफी पाने के द्वारा, पानी और आत्मा के सूसमाचार का प्रचार करता है या नहीं करता। पवित्र आत्मा उस व्यक्ति में कभी नहीं रह सकता जिसके दिल में पाप है। पवित्र आत्मा पाप के साथ नहीं रहता। आरम भी कलिश्या के समय पापों की माफी पवित्र आत्मा के आने का प्रमान था और वहां उन लोगों के लिए परमेश्वर का उपहार था जिन्ह उनके सभी पापों के लिए एक शमा कर दिया गया था हाला कि बहुत से लोग अभी भी सोचते हैं कि चंगाई, अन्य भासा में बोलना और दुस्टा आत्माओं को येश्यू के नाम से बहार निकालना बिना सर्थ पवित्र आत्मा का काम है यहां एक गलत और खतरना धारना है हमें सपस्ट रूप से यहां बताने में शक्सम होना चाहिए कि क्या वे वास्तों में चमतकार कर रहे है बलही कोई व्यक्ति येश्यू के नाम में कई चमतकार करने में शक्सम है लेकिन अगर वह पानी और आत्मा के वास्तविक सुसमाचार को जानता या विस्वास नहीं करता तो वहां जूठा शिक्षक है ऐसे लोग कई लोगों की आत्माओं को मारते हैं और अपने सांसारिक लालच को पूरा करने के लिए धन की मांग करते हैं इसलिए जिस व्यक्ति के दिल में पाप है उसका काम वास्तो में पवित्र आत्मा का काम नहीं है बलकि दुष्ट आत्मा का काम है पवित्र आत्मा जो सुरुवाती कलिश्या में काम करता था और जो अभी काम कर रहा है वहां एक ही है हाला कि पवित्र आत्मा के कारिय में एक स्पस्ट अंतर है जो उन लोगों को दिखाई देता है जिन्होंने वास्तों में पवित्र आत्मा को पाया है और वहां अंतर है जूटे भविश्य वक्ताओं के द्वारा दुष्ट आत्मा का कारिय प्रगट होना परमेश्वर के वच्चन में असत्य से सच्ची सिक्साओं को समझाने का काम करता है वह परमेश्वर ने हमें दिये हुए पानी और आत्मा के सुसमाचार का प्रचार उन आत्माओं को बचाने के लिए करता है जो इस समय अपने अपरादों के कारण मुस्केली में है हमें पता होना चाहिए कि आज पूरी दुनिया में मसीहत के अंदर कई जूटे भविशेवक्ता काम कर रहे हैं उनके दिलों में पाप होने के बावजूद भी वे बुरा काम करते हैं अन्यभाशा बोलना, जूटे चमतकार करना और दर्शनों को देखना इस युक की ब्रमित आत्माओं के लिए पवित्र आत्मा सहायक दुनिया को पाप का और न्याय अंगिकार करवाता है युहना अध्याईच 16 वचन 8 सबसे पहले सच्चाई की आत्मा मनुष्य जाती को पाप का अंगिकार करवाती है परमेश्वर की द्रश्टी में पाप, पानी और आत्मा के सुसमाचार में विश्वास न करना है वहाँ उन लोगों को अंगिकार करवाता है जो युहन्ना बप्तिस्मा देने वाले के द्वारा येश्यू के बप्तिस्मा और कुरूस परके उसके लहू के खुब सुरत सु समाचार में विश्वास नहीं करते उन्हें चेतावनी देता है कि वे नरक के लिए नियोजित पापी है वह परमेश्यू की धार्मिक्ता का भी गवा है यहां परमेश्यू की धार्मिक्ता का अर्थ है कि परमेश्यू को मनुश्य के रुप में इस संसार में भेजा कि वहां संसार के सभी पापों को स्विकार करे वहाँ उन लोगों की मदद करता है जो ये शुपर विस्वास करते हैं और पानी और आत्मा के सूसमाचार में विस्वास करके पाप की इक्षमा प्राप्त करते हैं वह यह भी चेतावनी देता है कि जो लोग परमेश्वर की इच्छा को जानने के बावजूद सच्चे सूसमाचार का पालन नहीं करते हैं, बाद में उनका उनके पापों के लिए नियाई किया जाएगा आरंभ में जब परमेश्वर ने अपने वच्चन से दुनिया की सूस्टी की तो पवित्र आत्मा ने उसके साथ काम किया और बाद में पानी और आत्मा के सूसमाचार को प्रकाश्रित करने के लिए मनुष्य जाती के खाली और भ्रमित दिलों पर सच्चाई की रौशनी डाली उत्पती अध्याई एक वच्चन दो और तीन इस प्रकार पवित्र आत्मा भ्रमित आत्माओं को उनके पापों के बारे में परमेश्वर की धार्मित्ता के बारे में और उनके पापों के न्याए के बारे में उज़ागर करता है प्रशन नंबर 6 क्या अन्य भाशा में बोलना पवित्र आत्मा के अंतर निवास का सबूत नहीं है? तो फिर हम कैसे जान सकते हैं कि वह हमारे अंदर रहता है? उत्तर हम इस बात के लिए निश्चित नहीं हो सकते कि व्यक्ति अन्य भाषा बोलता है इसलिए उसे पवित्र आत्मा का अंतर निवास मिला है यहां तक कि दुस्ट आत्मा ग्रसित लोग भी अन्य भाषा में बात कर सकते हैं आपको पता होना चाहिए कि शैतान लोगों को येश्य मसी के नाम से अजीबो गरीब भाषा में बुलवा सकता है अगर हम कहते हैं कि अन्य भाषा में बोलना पवित्र आत्मा के अंतर निवास का प्रमान है तो यहां निश्टित रूप से एक बाइबल के द्रश्टी कौन से गलत है और हमें पवित्र आत्मा के खिलाफ निंदा के पाप में डाल देता है पहला कुरंतियों अध्याई 12 वचंतिस कहता है क्या सब को चंगा करने का वरदान मिला है? क्या सब नाना प्रकार की भाषा बोलते हैं? क्योंकि पवित्र आत्मा परमेश्वर की आत्मा है वहां किसी भी तरह से पाप के साथ नहीं रह सकती और नहीं वहां उस व्यक्ति में बस सकती है जिसके दिल में पाप है हमें यह विश्वास नहीं करना चाहिए कि किसी ने पवित्र आत्मा को किवल इसलिए प्राप्त किया है क्योंकि वह अन्य भाशा में बोलता है लेकिन पहले यह जाचना चाहिए कि क्या उसने पानी और आत्मा के सूसमाचार में विश्वास करके पात की शमा प्राप्त की है यदि कोई सोचता है कि उसने पवित्र आत्मा को सिर्फ इसलिए प्राप्त किया है क्योंकि उसके पास कुछ विशेस अनुबव है जैसे कि अन्य भाष्रा में बोलना तो यह हो सकता है कि उसे शैतान के द्वारा धोका दिया जा रहा है पवित्र आत्मा एक ऐसा उपहार है जो परमेश्वर द्वारा उन लोगों को दिया जाता है जिन्होंने उसके वच्छनों के द्वारा पाप की मावी पाई है दूसरे प्रश्ण के उत्तर में पवित्र आत्मा स्वयम परमेश्वर है और सत्य की आत्मा है इसलिए वहाँ पानी और आत्मा के सूसमाचार के साथ मिलकर काम करता है वह मनुश्य की इच्छा के अनुसार काम नहीं करता वह पापयों को पानी और आत्मा के सूसमाचार पर विश्वास करने के लिए प्रिवित करता है धर्मी को सत्य की बाते सिखाता है और चुपचाप सूसमाचार का प्रचार भी करता है जो परमेश्वर की इच्छा है वह आग जैसी भावनाओ या सरीर के अपरिवर्तनिय कमपन वाले अनुगों के साथ लोगों पर नहीं आता परमेश्वर ने पवित्र आत्मा को धर्मी लोगों को दिया जिनके पापों को पानी और आत्मा के सच्चे सूसमाचार का पालन करके दूर किया गया है उसने उन्हें सिखाया कि वे परमेश्वर की संतान बन गये है पवित्र आत्मा धर्मी की दिलों में गवाही देता है कि वे पानी और आत्मा के सूसमाचार के माध्यम से पाप रहित और संपूर्ण धर्मी बन गया है। इसलिए यदि कोई अन्य भाषा में बोलता है लेकिन फिर भी उसके दिल में पाप है तो वह आत्मा निश्ची तुरूप से पवित्र आत्मा नहीं है लेकिन शैतान की आत्मा है। पवित्र आत्मा को प्राप्त करना चुटकारे से अलग अनुभव नहीं है। माफी का अर्थ है पाप से मुक्ती। दूसरे सब्दों में इसका मतलब है कि हमारे दिल में सारे पाप धुल चुके हैं और चले गया है। आजकल कई मसीही अकसर पाप की माफी के अर्थ के बारे में भ्रमित होते हैं जो येश्यू ने हमें दिया है। लोग नहीं जानते कि वे पाप की माफी कैसे प्राप कर सकते हैं। उन्हें लगता है कि उन्हें उनके पापों से केवल इसलिए मुक्ती मिली है क्योंकि वे येश्यू को अपना परमेश्वर मानते हैं। जिन लोगों ने अपने पापों के लिए एक शमा प्राप की हैं। अध्याई एक वचन साथ से नौ जो लोग अपने पापों के लिए एक शमा प्राप्त कर चुके हैं उनमें गवाई है क्योंकि वे पानी और आत्मा के सूसमाचार में विश्वास करते हैं पहला युहन्ना अध्याई पाँच वचन चार से बारा में लिखा है परमेश और येश्व मसी का साकसी है जो पानी और लहू से आया था इसके अलावा वह कहता है कि यदि कोई एक अलग आत्मा या अलग सूसमाचार के बारे में प्रचार करता है तो उसे ना तो पाप की शमा मिली है और ना ही पवित्र आत्मा मिला है लोग केवल तभी पापों की माफी पा सकते हैं जब वे येश्यु मसी पर विश्वास करते हैं जो पानी और आत्मा के सूसमचार के द्वार आया था पवित्र आत्मा को प्राप्त करना पाप की एक्षमा के लिए महत्वपून है पाप की एक्षमा पवित्र आत्मा के अंतर निवास के लिए बहुती महत्वपूर्ण है प्रश्ण नमबर आठ पवित्र आत्मा का वप्तिस्मा पाने का मतलब क्या है? उत्तर हमें येश्यु के वप्तिस्मे का कारण जानना चाहिए जब पाउलुस ने सुना कि उन्हें केवल येश्यु के वप्तिस्मा के सूसमचार का प्रचार किया उन्हें येश्यु मसी के नाम से वप्तिस्मा दिया गया था और पाउलुस ने येश्यु के बारे में जो कहा था उस पर विश्वास करने के द्वारा उन्होंने अपने दिल में पवित्र आत्मा पाया था यहन्ना से येशुने जो बप्तिस्मा पाया था वह और यहन्ना का पश्चताप का बप्तिस्मा दोनों अलग-अलग थे येश्यु का बप्तिस्मा पापों को धोना था, जो सीधे हमारे पवित्र आत्मा को प्राप्त करने से संबन्दित था फिर युहन्ना के बप्तिस्मा की प्रकुरूती क्या थी? वह चिलाया, हे सर्प के वनसो, पश्चताप करो, अन्य जाती के देवताओं को छोड़ दो, जिसकी तुम उपासना करते हो, और परमेश्वर की और वापस लोटो उसका बप्तिस्मा पश्चताप का था, जिसने लोगों को परमेश्वर की और लोटा दिया हाला कि युहना के द्वारा येश्व का बप्तिस्मा जगत के सारे पापों को उठाने के लिए था युहना के बप्तिस्मा और युहना के द्वारा येश्व के बप्तिस्मा में यहां अंतर है येश्व का बप्तिस्मा सारी धार्मिक्ता को पूरा करना था फिर वह कौनसा बप्तिस्मा है जिसने सारी धार्मिक्ता को पूरा किया है यह वह बप्तिस्मा है जिसके द्वारा येश्यो ने आदम से सुरू होकर संसार के अंत तक के मनुष्य जाती के सारे पापों को उठाया है दूसरे सब्दों में यहन्ना के द्वारा येश्यू का बप्तिस्मा सारी धार्मिक्ता को पूरा करने के लिए था सारी धार्मिक्ता को पूरा करने का मतलब है कि परमेश्वर ने अपने पुत्रों को जगत के सारे पापों को अपने उपर उठाने के लिए युहन्ना के द्वारा बप्तिस्मा दिया और हमारे लिए न्याई को सहन करने के लिए कुरूस पर चड़ाया परमेश्वर ने येशु को मरे हुए में से जी उठाया और सारे विश्वासियों को पवित्र किया यहां सब मनुश्य जाती के लिए किया गया था येशु के बप्तिस्मा और कुरूस पर उसके लहू ने हमें अनंत उधार हमारे सारे पापों से माफी और हमेशा परमेश्वर के साथ जीने का मौका दिया यहां परमेश्वर की धार्मिक्ता, प्रेम और सारे मनुश्य जाती के लिए उधार है यहां हम पुस्टी कर सकते हैं कि पवित्र आत्म का बप्तिस्मा येश्यू के बप्तिस्मा और कुरूस पर उसके लहू के माध्यम से पुरा हुआ था येश्यू मसी के नाम पर बप्तिस्मा लेने के लिए हमारे पास यह विस्वास की गवाही होनी चाहिए कि जगत के सारे पाप येशु के बप्तिस्मा के द्वारा उस पर डाले गए थे प्रत्यक व्यक्ति जिसने येशु के बप्तिस्मा और कुरूस पर उसके लहू पर विस्वास करके पाप की माफी पाई है उसे येशु के नाम से बप्तिस्मा लेना चाहिए इसलिए हमें येश्यु के बप्तिस्मा में हमारे विश्वास के प्रमान के रूप में और उनकी आगना के अनुसार बप्तिस्मा दिया गया है इसलिए तुम जाओ, सब जातियों के लोगों को चेला बनाओ और उने पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से बप्तिस्मा दो मत्ति अधियाए 28 वचन 19 जगत के सारे पापों को दूर करने के लिए येशु को युहन्ना के द्वारा बप्तिस्मा दिया गया था और क्योंकि यह सत्य लोगों को पवित्र आत्मा प्राप्त करने के लिए प्रिदित करता है इसलिए इसे पवित्र आत्मा का बप्तिस्मा भी कहा जाता है पुराने और नये नियम में कैसे पवित्र आत्मा अलग-अलग रिती से दिखाई दिया है उत्तर पवित्र आत्मा हर समय एक साही परमेश्वर है इसलिए चाहे हम पुराने या नये नियम में पढ़े उससे उसकी देविय प्रकृती में कोई फर्क नहीं पढ़ता पुराने नियम में परमेश्वर ने अपने वचनों को बोलने के लिए अलग तरीके से परमेश्वर के जन के उपर पवित्र आत्मा उंडेला ताकि वह चमतकारों के द्वारा अपनी इच्छा को बता सके और अपना कारी कर सके। आला कि नयनियम के समय में पिंतिकुस्थ के दिन को पवित्र आत्मा के आने के सुरूआती समय के तौर पर परमेश्वर ने पवित्र आत्मा को हर उस संत के पास बेजा, इसने पानी और आत्मा के सूसमाचार में अपने विश्वास के द्वारा पापों की ख्षमा प्राप्त और वह पवित्र आत्मा को उन में हमेशा के लिए रहने की अनुमदी देता है। जब पत्र सुसमाचार का प्रचार कर रहा था तब पवित्र आत्मा हर उस व्यक्ति पर उत्रा जिन्होंने वचन को सुना। प्रवितो अध्याई 10 वचन 34 से 45। यहाँ इस बात को साबित करता है कि जिस पल व्यक्ति येश्यू के बप्तिस्मा और उसके खुरूस पर के सभी धर्मियों के अंदर निवास करने के लिए दिया जिनके पाप सुसमाचार पर विश्वास करने की वज़े से माफ किये गए थे। पुराने नियम में पवित्र आत्मा ने लोगों को येश्यू की और अगवाई करने की भूमी का निवाई और नए नियम में पवित्र आत्मा परमेश्वर की धार्मिक्ता का गवा है और उसके लिए निश्चित्ता देता है परमेश्वर की धार्मिक्ता का मतलब है कि येश्व ने जगत के सारे पापों को अपने बप्तिस्मा और कुरूस पर के अपने लहू से माफ कर दिया और पवित्रा आत्मा उध्धार के सुसमाचार की निश्चित्ता देता है और हर एक व्यक्ति को जो उस पर विश्वास करता है उसकी मदद करता है प्रश्णा नंबर दस जब डॉक्टर ने कहा कि मुझे पेट का कैंसर है तब मैंने कई दिन दुख में बिताए एक दिन मेरे एक मसीह मितर ने मेरी मुलाकात ली और मुझे कहा कि उसकी कलिश्या में जो कोई भी जागरुती की सबा में हिस्सा लेता है वे किसी भी प्रकार के रोगों से चंगा हो जाता है मेरे लिए जो उस समय नास्तिक था उसके लिए परमेशुर के सामर्थ से चंगाई को पाना अच्छा और सच्छा था सभा के आखरी दिन प्रत्यक व्यक्ति सेवक के पास हाथ रखवाने के लिए गया जब वह मुझ पर हाथ रखा था तब उसने मुझे पश्चाताप करने के लिए कहा और पूछा कि क्या मैं येश्यू की चंगाई की सामर्थ पर विश्वास करता हूँ पले ही मैं मेरे दिल में विश्वास नहीं करता था फिर भी मैंने हां में उतर दिया और उसी समय मैंने मैसुस किया कि कुछ करंट सा मेरे अंदर चला गया। मेरा पूरा सरीर काप रहा था और मुझे लगा कि मेरा कैंसर ठीक हो चुका है। मैंने उसी समय प्रभू पर विश्वास करने का फैसला किया। उसके बाद बड़ी खुशी और सांती मेरे रिदे में आ क्या आपको नहीं लगता है कि यह वैसा ही है। उत्तर आपको वास्तों में एक अदभूत अनुभव हुआ है। मैंने लोगों से ऐसे कई बयान को सुना है जिन्होंने अपनी प्रात्नाओं के लिए परमेश्वर के उत्तर का अनुभव करने के बाद अपना जीवन प्रभ है। हकीकत में आजकल कई मसीही उपर दिये गए प्रशना का उत्तर हा में देंगे। जब पस्चीमी मसीहत भावतिक वात के विकास के बीच गिरावट में था तब तथा कथित पैंतिकुस्त करिस्माई आंदोलन का उद्भव हुआ। और मसीहत में विशेश रुप से वि करते हैं वे कभी-कभी दुनिया भर में जागरूतिवादी सुसमाचार प्रचारक के रूप में प्रसिद्धी प्राप करते हैं। इसके अलावा क्योंकि उनके पास अपने स्वयम के आश्चरे जनक प्रमान है और अपने अनुभव के माध्यम से अपना विश्वास व्यक हाला कि क्योंकि वह सत्य का आत्मा है इसलिए हम सत्य के वचन से ही पवित्र आत्मा प्राप्त कर सकते हैं। उसने उन्हें उत्तर दिया प्रिरित अध्यायदो वचन 38 और 49 और तुम में से हर एक अपने अपने पापों की ख्षमा के लिए येश्व मसी के नाम से बप्तिस माले तो तुम पवित्र आत्मा का दान पाओगे। क्योंकि यहाँ प्रतिगना तुम और तुम्हारी संतानो और उन सब दूर-दूर के लोगों के लिए भी है जिनको प्रवु हमारा परमेश्वर अपने पास बुलाएगा। तो सुनिष्चित होना चाहिए कि पवित्र आत्मा का अंतर निवास आपके अंदर है। परा सकता है और नहीं पापी के अंदर रह सकता है। इसलिए पवित्र आत्मा सच्चा अंतर निवास केवल उन लोगों के लिए होता है जिनके पाप पानी और आत्मा के सुसमाचार से पूरी तरह से धुए गए हैं। अन्ना के द्वारा येशु के बक्तिस्मा और कुरुस परके उसके लहु पर विश्वास करके उन सभी के उत्तर ढूंड सकते हैं। अब हर कोई जो येशु पर विश्वास करता है वह पवित्र आत्मा प्राप कर सकता है। इसे परमेश्वर ने अंतिम दिनों में सभी लोग के सूसमाचार के बारे में अधिक जानना चाहते हैं, तो कुरुपया लेखक की मसीही पुस्तक की सुरुंखला की पहली दो कितावों को पड़े. क्या वास्तों में आपका पानी और आत्मा से नया जिन्म हुआ है? सियोल, हेवसिबा, 1999. पानी और आत्मा के सूसमाचार की और वापसी, सियोल, हेवसिबा, 1999. परमेश्वर चाहता है कि आप पवित्र आत्मा को प्राप्त करे और प्रभु के आगमन की प्रतिक्सा करे. यदि आप लेखक के साथ मिलकर परमेश्वर के वचनों पर विश्वास करते हैं, तो आप पवित्र आत्मा के अंतर निवास को पाएंगे और प्रभु को महिमा देंगे.